हाँ तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं RRB NTPC fees refund के बारे में, क्योंकि दोस्तों आप लोगों का काफ़ी समय से कमेंट आ रहा था कि सर ये बताइए कि RRB NTPC ने फ़ीस से संबंधित जानकारी जो है वो तो हमसे मांग ली, लेकिन जो फ़ीस रिफ़ंड है वो कब आएगा। तो दोस्तों उसी से संबंधित यहाँ पर हमको जो जानकारी है वो दोस्तों यहाँ पर मिल चुकी है, इसलिए हम यहाँ पर आपके लिए एक छोटी सी वीडियो लेकर के आए हुए हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो आप हमारे railway job चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसके साथ ही अगर अभी तक आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप या Telegram ग्रुप पर ना आए हों तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर ज़रूर आ जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट जो जानकारी है वो आप लोगों को मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, हम बात करने वाले थे RRB NTPC के फ़ीस रिफ़ंड के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मैं बता दूँ, अभी तक केवल है केवल एक ही जोन है जिसका जो फ़ीस रिफ़ंड है वो यहाँ पर आना शुरू हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों कौन सा जोन है जिसका फ़ीस रिफ़ंड आना शुरू हुआ है, तो वो दोस्तों आपका भुवनेश्वर जोन है। ठीक है दोस्तों, जो भुवनेश्वर जोन है इसने जो आपका फ़ीस रिफ़ंड है वो यहाँ पर जारी कर दिया है। यहाँ पर दोस्तों आप आएंगे जब भुवनेश्वर की ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो यहाँ पर ऐसा कोई भी डाटा आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मेरे जो स्टूडेंट हैं उन्होंने यहाँ पर मुझे अपना जो बैंक द्वारा मेल आता है, मैसेज जो आता है, वो मैसेज की स्क्रीनशॉट भेजी है, जिसमें मुझे बताया है कि उनका जो फ़ीस रिफ़ंड है वो आ चुका है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो स्टूडेंट हैं ये ओबीसी कैटेगरी के हैं। इनके पास जो मैसेज आया था वो बारह बज के इकतालीस मिनट पे आया था। यहाँ पर जो इनकी फ़ीस है वो दो सौ चालीस रुपये रिफ़ंड हुई है, यानी कि यहाँ पर केवल इनकी दस रुपये जो फ़ीस है वो यहाँ पर काटी गई है, बाकी फ़ीस इनकी रिफ़ंड कर दी गई है। इनकी जो बैंक है वो दोस्तों एसबीआई बैंक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके साथ ही अगर नीचे जाएंगे तो यहाँ पर एसबीआई का नंबर दिया होगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि भुवनेश्वर जोन का जो है आपका जो फ़ीस रिफ़ंड है वो आया हुआ है। यानी कि दोस्तों अभी तक जो मुझे जानकारी मिली है उसके अनुसार यहाँ पर जो आपका फ़ीस रिफ़ंड है वो भुवनेश्वर जोन का ही जारी किया गया है। यदि आप किसी जोन से आते हो और आपका भी यहाँ पर फ़ीस रिफ़ंड आ गया हो तो आप लोग मेरे व्हाट्सएप पे अपने मैसेज की जो स्क्रीनशॉट है वो हमें यहाँ पर भेज सकते हैं। अब इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के कुछ सवाल थे, उन सवालों के जवाब भी मैं जैसे हर वीडियो में देता हूँ, आज भी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको आपके सवालों के जवाब दे देता हूँ। तो दोस्तों आप लोगों के पहला सवाल था कि क्या सर जिन्होंने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया नहीं दिया है उनकी फ़ीस जो है वो रिफ़ंड होगी? तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका सवाल है कि फ़ीस रिफ़ंड होगी या नहीं होगी, तो यहाँ पर दोस्तों उनकी फ़ीस जो है यहाँ पर रिफ़ंड नहीं होगी। यदि आपने यहाँ पर एग्ज़ाम नहीं दिया है तो आपकी फ़ीस रिफ़ंड नहीं होगी, आपके यहाँ पर जो पैसे हैं वो बेकार चले जाएंगे। अब दूसरी बात आती है दोस्तों कि आप लोगों ने दूसरा सवाल पूछा था कि सर क्या पैसे जो है उन्हीं स्टूडेंट के वापस आएंगे जिनका सेकेंड एग्ज़ाम में नाम आया है, या सभी स्टूडेंट के यहाँ पर पैसे जो है वो वापस आने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जिस भी स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया है और इस एग्ज़ाम देने के बाद अपना जो अकाउंट नंबर है वो दे दिया है, यानी कि अभी आपको पता ही है अकाउंट नंबर से संबंधित कुछ इन्फॉर्मेशन आपको डिटेल जो है वो भरने के लिए ऑप्शन आया था। यदि आपने उसको भर दिया है या आपका पहले से ही सक्सेसफुल है तो यहाँ पर आपका जो फ़ीस है वो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट रिफ़ंड होगी यदि आपने एग्ज़ाम दिया है, चाहे आप क्वालिफाई हों या क्वालिफाई ना हो, दोनों ही प्रकार से स्टूडेंट जो हैं उनके यहाँ पर जो फ़ीस रिफ़ंड है वो यहाँ पर की जाएगी। यानी कि अब दोनों ही स्टूडेंट चाहे आप क्वालिफाई हो जाएं या क्वालिफाई ना हो, तो आपकी जो फ़ीस है वो आपके अकाउंट में पहुँच जाएगी। जैसे ही दोस्तों आ, आगे के कोई भी जोन, यानी कि आपको पता ही है टोटल यहाँ पर इक्कीस जोन है, इक्कीस जोन में से अभी एक ही जोन की मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, वो है दोस्तों भुवनेश्वर जोन। बाकी अभी बीस जोन ऐसे हैं जिनकी इन्फॉर्मेशन मुझे अभी नहीं मिली है। जैसे ही उन जोनों की इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो भी मैं आपको कमेंट करके, यानी कि एक छोटी सी वीडियो बना करके बता दूंगा और आपके WhatsApp group पे भी कमेंट कर दूंगा कि आप लोगों की जो फ़ीस रिफ़ंड है वो यहाँ पर आ चुकी है। तो आप लोग दोस्तों व्हाट्सएप से और टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और बाकी अगर आपके कोई सवाल हो तो आप कमेंट कीजिएगा, अगली वीडियो जैसे ही आएगी उसी में वीडियो के लास्ट में आपके जो सवाल रहेंगे वो यहाँ पर मैं लेकर के आ जाऊँगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अब आपसे मिलेंगे हम अगली वीडियो में।